आप लोगों ने अतीक अहमद का नाम सुना होगा और एक बाहुबली और एक आप देखिए पॉलिटिशियन कह लीजिए आप लोग और एक गुंडा कह लीजिए। एक समय ऐसा हुआ करता था कि उत्तर प्रदेश की जो राजनीति थी इसके आसपास ही घूमती हुई दिखाई देती थी। और आप देखिए कि चुनाव भी जीतता रहा है, विधायक भी बना, लोकसभा सदस्य भी बना और इसके खिलाफ जो भी चुनाव लड़ता था वो बड़ा डरा सहमा भी रहता था। और जब इसका भाई चुनाव हार गया तो इसने जो जीता था उसे मरवा दिया था। आप देखिए समय बदला, योगी आदित्यनाथ की सरकार आई, बीजेपी भारतीय जनता पार्टी की। उसके बाद आप देखिए माफियाओं के बुरे दिन शुरू हुए। अब आप देखिए अदालत में अपनी जान की को बचाने की गुहार लगाया लगा रहा है। तो आज हम लोग अमीर अतीक अहमद के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं और इसे आप लोग स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। देखिए इसका परिवार है और ये उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात हो रही है। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें एशिया में ये हमारा प्यारा भारत देखने को मिलेगा, भारत में आपको ये उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा। लखनऊ इसकी राजधानी है और आपको बता दूं कि राजनीति की दृष्टि से उत्तर प्रदेश काफी महत्वपूर्ण है। आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश से अधिकतर प्रधानमंत्री आपके निकल के आए हुए हैं और यहां तक कहा जाता है कि जो उत्तर प्रदेश है ना, यहीं से दिल्ली की जो सत्ता है उसकी रास्ता होकर जाता है, क्योंकि विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, 8 राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। ठीक है, अगर हम लोग अतीक अहमद के जन्म की बात करें तो साल उन्नीस सौ बासठ की बात है। 10 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को एक तांगे वाले के परिवार में सबसे बड़े बेटे के रूप में जन्म होता है अतीक अहमद का। तो इनके पिता तांगा चलाते थे और कुछ समय तक इन्होंने भी कहते हैं तांगा चलाया। पिता इलाहाबाद की सड़कों पर तांगा चलाते थे और परिवार पर का पेट भरते थे। अतीक के बाद उसके और भाई बहन भी हुए और परिवार बढ़ने लगा और साथ ही बढ़ने लगी गरीबी। और जैसे जैसे अतीक बड़ा होने लगा, घर के करीबी उसके दिमाग पर असर डालने लगी, जो घर की गरीबी थी।
और आप देखेंगे वो सपने देखने लगा अमीर बनने का, और पिता ने बच्चों को जैसे तैसे पढ़ाई के लिए स्कूल भेजा, लेकिन कहते हैं कि अतीक का मन पढ़ाई में कहीं भी नहीं था और वो पढ़ाई से जी चुराने लगा और वो सपने सपने देखने लगा पैसे कमाने का। अतीक को जल्द से जल्दी अमीर बनना था और दसवीं क्लास में फेल होने के बाद उसने पढ़ाई छोड़ दी और गुंडागर्दी का रास्ता अपना लिया। उसका मकसद था इलाके के सबसे बड़े माफिया चांद बाबा को हराना। वो चांद बाबा जिसका उस पर समय तक इलाहाबाद में एक छत्र राज हुआ करता था। और बहुत सारी मूवियां आप लोगों ने देखी होंगी, जब आपको देखते होंगे कि एक गुंडे को दूसरे गुंडे से बड़ा बनना होता है तो उस गुंडे को अपने रास्ते से हटाना होता है। तो यही कहते हैं कि किसने, अतीक अहमद ने रास्ता अपनाया। उस समय एक गुंडा था यहां, क्या नाम था उसका, चांद बाबा। और इलाहाबाद में अतीक ने बनाई पहचान। चांद बाबा को के आतंक से कई छोटे गुंडे मवाली परेशान थे और जैसे ही अतीक अहमद सामने आए, उन सबने चांद बाबा के खिलाफ अतीक का साथ देना शुरू कर दिया। और बड़ी ही तेजी से प्रयागराज में चांद बाबा के अलावा एक नाम भी गूंज सुनाई देने लगा। वो नाम था चाकिया के तांगे वाले बेटे अतीक अहमद का। और अतीक अहमद पैसे कमाने के लिए पूरे शहर में भर से रंगदारी वसूलने लगा और महज सत्रह साल की उम्र में अतीक अहमद पर हत्या का आरोप भी लगा। लेकिन ये सब उसके हौसले पस्त नहीं कर रहे, बल्कि और बढ़ा रहे थे। फिर आप देखेंगे चांद चांद बाबा गैंग से अक्सर अतीक अहमद गैंग के झगड़े की खबरें आने लगी और कहते हैं कि धीरे धीरे चांद बाबा का रुतबा कम हो रहा था और अतीक अहमद आगे बढ़ रहा था। इलाहाबाद के इस नए गैंगस्टर की नजर सिर्फ इलाहाबाद तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि ये तो पूरे राज्य में अपने आतंक का राज कायम करना चाहता था। करीब दस सालों में ही अपराध की दुनिया में अतीक ने बड़ा नाम कमाया और गरीब तांगे वाले के बेटे के पास अब पैसों की कोई कमी नहीं थी। और छोटी सी उम्र में अतीक पर 80 से ज्यादा हत्या, हत्या की साजिश, रंगदारी, धोखाधड़ी, आर्म्स एक्ट जैसे कई मामले दर्ज हो चुके थे। और उस समय के सभी गैंगस्टर्स के बीच अतीक की तूती बोलती थी, लेकिन एक चीज जो अभी भी अतीक की पहुंच से दूर थी वो थी सत्ता की पावर, राजनीति की पावर। एक आप लोगों ने पढ़ा होगा राजनीति का अपराधीकरण। पहले आप देखिए कि इसी तरह के जो नेता, जो गुंडा हुआ करते थे, वो नेताओं को चुनाव जिताने के लिए गुंडागिर्दी का सहारा लेते थे। बूथ कैप्चरिंग करना, जबरदस्ती वोट डालना, या आप देखते हैं कि जो वोटर की पेटी होती थी उसे लूटना। लेकिन बाद में इन्हीं गुंडों के दिमाग में एक बात आने लगी, बाहुबलियों के दिमाग में एक बात आने लगी कि अगर हम किसी को चुनाव जिता सकते हैं तो हम खुद चुनाव लड़कर क्यों नहीं जीत सकते हैं।
बाद में यही चुनाव लड़ने लगे और राजनीति में अपराधियों का बोलबाला हो गया। और अभी अगर लोकसभा और विधानसभा में आप देखें ना, तो आधे से अधिक सांसद विधायक ऐसे देखने को मिल जाएंगे जिन पर गंभीर अपराध दायर हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि अतीक अहमद पर चांद बाबा की हत्या का आरोप भी लगा। अतीक अहमद का उन्नीस सौ नवासी तक बड़ा कद हो चुका था और पुलिस भी अतीक अहमद के नाम से खौफ खाने लगी थी। कई बड़े नेताओं से भी अतीक अहमद का उठना बैठना था और इसलिए अतीक अहमद को यह समझ आने लगा कि पैसे के अलावा अगर पावर भी चाहिए तो सियासत के यानी कि राज-, राजनीति के शतरंज को खेलना ही होगा। और कहते हैं कि उन्नीस सौ नवासी में अतीक अहमद ने निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में इलाहाबाद से पहला चुनाव लड़ा और दूसरी तरफ चांद बाबा भी चुनावी संग्राम में थे, लेकिन जीत मिली अतीक अहमद को। पहली बार आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में इसने चुनाव लड़ा और जीत हासिल की और अब अतीक अहमद ने नेताजी बन चुके थे, लेकिन सफेद कपड़ों में नजर आने वाले इस माफिया के काम अब भी काले ही थे और जीत के कुछ समय बाद ही चांद बाबा की सरेआम सरे बाजार हत्या कर दी जाती है और आरोप, आरोप अतीक अहमद पर था, लेकिन इन सब के बावजूद अतीक अहमद की ताकत बढ़ती जा रही थी। अब आप देखिए सभी साक्ष्य के आधार पर सब कुछ होता है, जब कोई गवाही ना मिले तो कहां से कुछ होगा। फिर आप देखते हैं फूलपुर से सांसद बने अतीक अहमद। तो अतीक अहमद ने पहले तीन बार तो निर्दलीय चुनाव लड़कर जीत हासिल की, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में समाजवादी पार्टी ने उन्हें टिकट दी और अतीक समाजवादी पार्टी के विधायक बनते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव, मुलायम सिंह यादव जो हमारे बीच नहीं है, उनकी पार्टी है। सफेद कपड़ों में अतीक अहमद शान की ही अलग थी और एक तरफ राजनीति का खेल चल रहा था तो दूसरी तरफ उन पर पट्टा रंगदारी, भूमाफिया का कारोबार फैलाने का आरोप भी बढ़ते जा रहे थे। करोड़ों रुपए की संपत्ति का मालिक बन चुके चाकिया का इस लड़के को महंगी विदेशी गाड़ियां खूब लुभाती थी और अतीक अहमद को हथियार रखने का भी शौक था। वो वक्त आ चुका था जब अतीक को अपने सारे शौक पूरे करने थे। और कहते हैं कि जब भी अतीक का काफिला निकलता, महंगी गाड़ियां उनके काफिले का हिस्सा होती थी। और चार बार विधायक बन चुके अतीक अहमद के कब्जे में अरबों रुपए की जमीन थी। दो हज़ार चार में अतीक अहमद ने राजनीति में एक नई राह चुनी और दो हज़ार चार में अपना दल से ने फूलपुर सीट से अतीक को अपना टिकट दिया और अतीक ने इस पर जीत भी दर्ज की। और प्रयागराज की माफिया ने संसद तक का सफर पूरा कर लिया था और तांगे में बैठकर जिन जिन सब सपनों को अतीक ने देखा था वो पूरे हो रहे थे। लेकिन कहते हैं ना कि अगर अपराध की दलदल में कोई एक बार फंसे तो बाहर निकलना नामुमकिन होता है। यही आप देखेंगे, ऐसा कहते हैं कि अतीक अहमद के साथ हुआ।
और अतीक पर राजू पाल की हत्या का आरोप लगता है और यहीं से आप देखेंगे अतीक की जिंदगी बदल जाती है। 2004 में जब अतीक अहमद ने फूलपुर से सांसद के लिए चुनाव लड़ा तो उसकी इलाहाबाद की परंपरागत सीट खाली हुई और अतीक ने अपने भाई अशरफ को यहां से चुनाव लड़वाया, लेकिन अशरफ चुनाव हार गए और बीएसपी नेता राजू पाल ने अशरफ को मात दी और ये बात अतीक अहमद को पसंद नहीं आई, रास नहीं आई। और कहते हैं कि राजू पाल को चुनाव जीते अभी कुछ ही महीने बीते थे, लेकिन उसकी हत्या करवा दी जाती है। और राजू पाल के काफिले पर अतीक अहमद गैंग ने जोरदार फायरिंग की और राजू पाल को 19 गोलियों से छलनी कर दिया गया। और सिर्फ 10 दिन पहले ही राजू पाल की शादी भी हुई थी, लेकिन आप देखेंगे अतीक अहमद को राजनीति में चैलेंज करना राजू पाल के लिए मौत का सबब बन चुका था। राजू पाल की पत्नी पूजा ने अतीक अहमद और उसके भाई के खिलाफ मामला दर्ज करवाया और उस वक्त राज्य में समाजवादी पार्टी की सरकार थी। अतीक अहमद पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। अगली बार चुनाव में अहमद अतीक अहमद अपने भाई अशरफ को जीत दिलवाने में कामयाबी भी उसने हासिल की थी। तो इसका आरोप लगता है अतीक अहमद पर और उनके भाई पर, और आप देखते हैं कि उसी का मामला है आगे चला। फिर आप देखते हैं कि मायावती सरकार आई और 2007 में बड़ा बदलाव होता है उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में मायावती की सरकार बनती है और फिर शुरू हुई अतीक अहमद उसके गैंग के बुरे दिन। और ये आप देखिए बड़े लंबे समय तक खेल चला कि उत्तर प्रदेश में जब मायावती की सरकार आती थी, वो मुख्यमंत्री बनती थी, तो समाजवादी पार्टी के लोगों के बुरे दिन स्टार्ट हो जाते थे। और जब आप देखेंगे कि समाजवादी पार्टी की सरकार बनती थी तो मायावती के जो सपोर्टर थे उनके बुरे दिन आ जाते थे। बीएसपी सरकार के आते ही अतीक अहमद को राज्य का मोस्ट वांटेड अपराधी घोषित कर दिया जाता है और अतीक अहमद पर इनाम भी जारी कर दिया गया। कुछ समय पहले तक उत्तर प्रदेश में अपना दबदबा बना रहे इस बाहुबली नेता को अब भगौड़ा अपराधी मान लिया गया। पुलिस अतीक के पीछे पड़ी हुई थी और आखिरकार दिल्ली से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और फिर यूपी की अलग अलग जेलों में बंद रहे। लेकिन एक बार फिर वक्त बदला और 2014 में जब अखिलेश की सरकार आई तो अतीक अहमद को जमानत मिल गई और 2014 में अतीक अहमद ने श्रावस्ती से चुनाव लड़ा, लेकिन जीत नहीं कर पाए। और एक 500 गाड़ी का काफिला का भी आप लोगों ने किस्सा सुना होगा जो कानपुर पहुंचा था। मुलायम सिंह यादव परिवार की आपसी खींचतान के बीच दिसंबर 2016 में उम्मीदवारों की एक लिस्ट जारी हुई और इसमें अतीक को कानपुर कैंट से उम्मीदवार बनाया गया था। और 14 दिसंबर को अतीक उसके समर्थक 60 समर्थकों पर इलाहाबाद के सियार्ट्स कॉलेज में तोड़फोड़ और मारपीट का आरोप लगा। अतीक अतीक एक निलंबित छात्र की पैरवी करने कॉलेज गए थे। उन्होंने कॉलेज के अधिकारियों को धमकाया, इसका वीडियो वायरल भी हुआ और अभी मामला भी चल रहा है। और आप देखें 22 दिसंबर को अतीक 500 गाड़ियों के साथ, काफिले के साथ कानपुर पहुंचा। खुद हमर, हमर पर सवार था और कहते हैं कि हमर जिसकी कीमत आठ करोड़ बताई जाती है इस गाड़ी की, और जिससे काफिला गुजरता जहां से भी जाम लग जाता। मीडिया में खूब हल्ला मचा। अखिलेश यादव सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बन चुके थे उस समय। उन्होंने साफ कर दिया कि उनकी पार्टी में अतीक के लिए कोई जगह नहीं है और बाहर कर दिए गए अतीक अहमद। और वहीं इस सियासत मामले में हाईकोर्ट ने भी सख्ती कर दी और पुलिस को फटकार लगाई और अतीक को गिरफ्तार करने का आदेश भी दिया गया। और कहते हैं फरवरी 2017 में अतीक को गिरफ्तार कर लिया जाता है और हाईकोर्ट ने सारे मामलों में उसकी जमानत रद्द कर दी। इसके बाद से अभी तक आप देखेंगे अतीक जेल में ही है। और 22 दिसंबर को अतीक 500 गाड़ियों के काफिले के साथ कानपुर पहुंचा था, तो उस समय भी ये चर्चा में रहा था। फिर आप देखते हैं फूलपुर उपचुनाव हुआ 2017 में, जब योगी सरकार आई तो मारिया डी डबल मर्डर के मर्डर की फिर से जांच शुरू हो गई और पुलिस ने खुलासा किया तो सब चौंक गए। पुलिस ने आरोप लगाया कि अलकामा की हत्या अतीक अशरफ और आबिद प्रधान ने करवाई थी। दरअसल अतीक को लग रहा था कि अगर जाबिर चुनाव जीत गया तो उसकी, उसका वर्चस्व खत्म हो जाएगा। इसके लिए अलकामा को मारने की साजिश रची गई। अलकामा ने गैर बिरादरी में शादी भी कर ली थी और इस कारण से आबिद प्रधान उसका परिवार भी खफा था। और कहते हैं कि अतीक अशरफ और आबिद ने एक तीर से दो निशाना लगाने की साजिश रची और बकरीद के अगले दिन मारिया डी में अलकामा की गाड़ी पर तो ताबड़तोड़ फायरिंग की गई और अलकामा और ड्राइवर सुरजीत की मौत हो गई और केस चलता रहा। इस बीच फूलपुर लोकसभा के लिए उपचुनाव भी घोषित हुआ और इस सीट से बीजेपी सांसद केशव प्रसाद मौर्य यूपी के डिप्टी सीएम बन गए थे और सांसदी से इस्तीफा दे दिया था और जेल में बैठा अतीक भी वहां चुनाव लड़ने गया निर्दलीय, लेकिन वो चुनाव हार जाता है। ठीक है, फिर आप देखते हैं जेल में अतीक का परिवार, अधिकतर मेंबर आप देखेंगे इसके परिवार के जेल में है। ठीक है, उसके भाई देखिए चाहे उसके बेटे देखिए आप लोग, और इस तरह से बहुत सारी संपत्ति उसकी कुर्क कर दी गई है, बहुत सारी कुर्क की जा रही है और आप कह सकते हैं बहुत बुरे ही दिन शुरू हो चुके हैं इनके। तो एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं अतीक अहमद की है और ये काफ़ी चर्चा में बना हुआ था, तो मुझे लगा कि एक सामान्य जानकारी दे देनी चाहिए। और देखिए बहुत सारे इनके सपोर्टर भी होंगे, बहुत सारे इनके आप देखिए विरोधी भी होंगे, नापसंद करने वाले भी होंगे, पसंद करने वाले होंगे, लेकिन हमारा काम है बता देना। बाकी आप लोग जो हैं उनके सपोर्टर हैं वो भी देखते रहिए। ये आप देखिए मुख्तार अंसारी हो या आजम खान हो, इन सब के आप देखिए बुरे दिन ही शुरू हो गए हैं। रमाकांत यादव, समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी और आप देखिए बीएसपी से जुड़े रहे हैं ये लोग। और किसी के बारे में जानना हो तो आप लोग बताइए, उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।